स्वागर ते आप सबका सूपभल सिस्टर्स में प्रिंट्स आज मैं बना रही हूं प्याज clicking टैस्टी औरxo울 Jamae यह जदे तर राजिस्थान में बनाई जाती है इसका स्वाप बहुत ही लाजबाब होता है यह सब्ची पहुत ही टेस्टी होती है यदि आप त्योहार के बाद ओई खाना खाकर बोर हो गए है तो आप इससे ट्राइ किजे आपको यह सब्ची जरूर पसंद आएगी तो इस स तो इसे मार्बल का साइज है यह बड़े सब्चाइय लिए और रहा है नेको हम फ्राइब करेंगे फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे थाह लिए जल जाएंगे तो इने गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी से प्राइब करना है तो आप देख सकते हैं यहां पर गोल्डन ब जोड़फ gonna be ana okayो अब हम बच्चे-ऊप्याज को भी फ्राइग कर लेंगे जर्डे अब मसाला त्यार कर लेते हैं मसाले में मैंने लिया है 2 चम्मज दनिया with a a5-4 चम चाली मिर्च दो इंच डालचीनी कि चार-पांच रोंग को एक चमण oriented और 15-20 लेसन की कलिया है चोटी साइस की कलिया है और दो टमाटर जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है इन सब को हम मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे तो मसाला हमारा रेडियो हो चुका है पीस होगा अब हम दो चमण गरम उयल में आदा चमण जीरा डालेंगे और आदा चमण हींग हमने अड़् किया है हींग कर टेस्ट इस सबजी में बहुत अच्छा आता है आदा चमण हल्दी एक चमण लाल मिर्च और जो हमने टमाटर प तो सबजी अच्छा आता है तो मसालों को बीच वीच में चलाते रहना है अब यहां पर हम डेड़ चमचिस में नमक एड़ कर रहे हैं आपने तेश्ट के एकोर्डिंग एड कर सकते हैं मसालों कब तब तक फ्राए करेंगे जब तक कि अच्छा से ओल ना छोड़दे चोटी खाने की चोटी चोटी टिप से खाना बहुत तेस्टी बनता है यदि खाने में मन लगा कर खाना बनाया जाए और प्यार से खाना बनाया जाए तो खाने का स्वाथ जो है कई गुना जादा बहतर बनता है अब हम यहाँ पर आधा गिलास पानी आइड करेंगे और मसालों को इसमें अच्छे से मेक्स करेंगे यदि आपको ठीक ग्रेवी चीए तो आप थोड़ा सा और कम पानी आइड कर सकते हैं तो पानी में उबाल आ गया है अब हम यहाँ पर प्याज आइड करेंगे थोड़ी देर इसे ढखकन लगा के पकाएंगे ताकि हमारे जो प्याज में मसाल अच्छे से अब्सवर हो जाए अब हमने इसमें हरी मिर्च कटी हुई डाल दिया है थोड़ी देर ढखकन लगा के और पकाएंगे अब यह मैंने जो है दही लिया है इसको बहुत अच्छे से मथ्ष लिया है यह फ्रेस दही है तो इसको अच्छे से फेट करके हमें इसमें डालना है और दही डालते समय हमने एक हाथ से चलाते रहना है अधरवाइस दही फट जाएगा तो जब हम इसमें दही आइड करेंगे तो हमने सब्जी को चलाना बिल्कुल भी बन नहीं करना है यदि हम सब्जी चलाना बन कर देंगे तो यह दही फट जाता है इस बात का हमें ध्यान रखना होगा थोड़ी दर चलाते रहेंगे इसी तरह से सब्जी को तो थोड़ा सा इस तरह से दही को हम सब्जी में पका लेंगे अब सब्जी हमारी जो है रेडी हो चुकी है तो यहां पर हम सब्जी में थोड़ी सी मलाई आड़ करेंगे आप यहां पर मलाई किजिएगे फ्रैस क्रीम भी यूज कर सकते हैं यह फ्रैस मलाई है इसको मैंने अच्छे से फैट लिया है फ्लेम को हमने बन कर दिया है तो सब्जी हमारी जो है पूरी तरह से रेडी हो चुकी है तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे धेर सारा लाइक दीजिएगा और मेरी वीडियो को जो है अपने फ्रैंड के संग अपने रिलेटिव के संग शेयर कीज कर दिया है